सुप्रवाद, आज हम कफ्षय नोभी हिंदी व्याक्रण में पढ़ेंगे कवीता का स्वरू कवीता का स्वरू को विकास कवीता क्या है? कवीता क्या है? कवीता क्या है? कवीता सुप्रसे समाल उच्चा के वरूंचिंतक के आचारे राम चंडर सुप्री में कवीता को परिवासित करते हुगे लिखा है कि कवीता वाई साधन है जिसके दार सुष्टी के साथ मनुस्त के रावात मख संबंध की रख्षा और निर्वाद होता है इस परिवासित की तीन मिसिस्ता हैं जैसे कवीता माना वेक्ता की प्रफिस्था करने कर एक साधन है और यही वह उप्तुप्ता है फिर कवीता में भाव एवं कल्पना की प्रधानता होती है कवीता दौरा हम भाव प्रगट कर सकते हैं कवीता में कभीकी प्रफिसमय के साधन था बड़ना करो कवीता में कभी की अनुगोती की अभी ब्ष्थी भी रहती है कभीता को बहुत है अभी ब्रट्य प्रकाट करता मों यहीं प्रकट करता भाव मन बुट कर लुग प्रति ने जिकरीप mã करें सकते चिए काभीवास आलंकार कावके गोन आ दें। कभीता का अंत्रिक पक्षक काव की आत्मा होती है, लसात्मा का और इप्रटा, भाव, प्रकट करना, विचारों का समवेश भी रहता है, है ना, कल्पना की स्रजनात्मक्ता भी होती है, सोंदरे का बोद भी होता है, जैसे कभीता कभी का हमने पढ़ी, पिछले उसमें अलगक पढ़े की चारुचंद की चंचल के रहते हैं, वैसे ही कभीता में सोंदरे का भी होता है, फिर इसके अंतर दर सोंदरे विचार, नाद, सोंदरे और आप रस्तुतियों जनाये, को सामिल किया जाता है, काव एके ठेथ, अब एक काव एके दो भेद होते है, रश्य काव और दर इसके चारुचंद की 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 है ना क्योंकि कावे द्रश है वाई तो द्रश है और जो स्रव है वाई भी द्रश हो सकता है आज किसी भी कावे को द्रश है किया जा सकता है आज की समय मेडिया द्वारा है ना इलेक्ट्रानिक जैसे आप उनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं वैसे ही हम इलेक्ट्रानिक द्वार भी काद्यकाव गर्धन कर सकते हैं. पिर कावे, प्रबंद कावे, मुक्तक कावे, महा कावे, खंडे कावे, आख्यानिक गोतिया और गथे और गथे और गथे और गये पुस्तः, गथे पुस्तः हैं. गद्ये मुक्तक है यह और एक है गे मुक्तक है यह गे मुक्तक है यह जाना पर महाकाव है महाकाव में जीवन की विशत्याख्याएं होती है और इनका इतिहाद प्रशिद्ध होती है इसकी नायक उदात चरिद वाला है तीरे धीरे गंबीर होता है महाकाव में श्रंगार शांत और वीरस मैंसे एक रस्त प्रदान महाकाव में श्रंगार सांत और वीरस मैंसे एक रस्त होता है और सेस्त रस्त गोन होता है फिर महा काविट सर्ग बर्दार्धस में कम से कम आज सर्थो होते है cotton महा काविटी का थारा प्रभाय उती है मार्मे पृतंगों का वर्णन what है हिंदी की प्रभूः महा काव को का कॉंसि जैसे राम चरित्माना ये पजमावत मलिक मुहम्मद जैसी के लिखे हुए मैजी सर्म गुप्त की काम आयनी जै प्रशाद जी की उर्वशी रामदारी सिल्कती आदी महा कावर रचनाओं को हम पढ़के देख सकते हैं महा कावर में क्या वर्णन है या काहे का चित्रन किया है खंड काव में जीवन की किसी एक भागया एक घटना या चरित्र का वर्णन होता है किसी एक का होता है किसी एक खंड का घटना का कहीं के जीवन का कहीं के चरित्र चित्रन का वर्णन होता है अपने आप में है एक कुन रचना होती है और इसमें छंद में छंद भी होते हैं पंच्वटी जैसे जैद्रवद नहु सुदामाचरिस पत्रिक हल्दी घाटी और प्रसिद खंड काव अप्ठ्यानिक्रतियों के बारे में हम देखें किया अप्ठ्यानिक्रतियां किया है महा कावर कंड कावर्व से भिर्द पर्द कहानी का नाम आप किया अंप क्या है महा कारोर खंड काबु से अलग होने वाले पद्द्ध कहानी का नाम आख्याने गीति कहा है क्रचिया है वीर्ता का वर्णन साहस परक्रम प्रेम बलिदान और कवनादी से प्रेडिस घठनाओं का वर्णन प्रसमों का गथा की मार्दयम से अधिया किया जाता है इसमें आख्याने क्रचियों में इसकी भादा सारा लौर रोचक होती है गीत आत्मक और नाज की एत्मक की विशेश्ता है फिर है मुक्ताकाव में एक अलौर होती एक भाव या एक कल्पना का चित्रन होता है है ना किसी एक भाव या कहीं की कल्पना का चित्रन होता है मुक्ताकाव की भी भासा सारा लौर स्पस्ट होती है फिर क्या बताए इसमें विशाय अपने आप में पूर्ण होते हैं और चंद इसमें स्वतंत्र होते हैं चंद इसमें क्या रहते हैं स्वतंत्र होते हैं उधारणी जैसे जिहारी रहीं प्राई सुर के मीरा के दो हैं मिरा के दो ऐई स्थ सकाथ म होते महरकां मुखत पाथ्यंग मुखत के दो ब्रादा मुखत है पाम्त्य मुखत के बेद बार्चे मुगत रेहने बश्र की प्रणाmers व्हें girls यह नत्य नत्य होता है किसी विचादा यह तुरण reindeer ये उप्दक में इसमें गीती या प्रवीती कावे भी होते हैं। पहला है भाव प्रवन्ता, सोंदरे बोद, अभी व्यक्ति, भाव की प्रधांता होती है, ये मुक्तर कावे में प्रवन्ता होती है। है, सोंदरे का बोध होता है, पhris, अभी व्यक्ति संशित अब संशित न होती है, संघीत आत्मक होती है, संशित तो होती है अभी व्यक्ति में। पिर संगीत आत्मक होते हैं लई आत्मक होते हैं लई की भी प्रधांता होती है तो हमने आए क्या पढ़ा बच्चो कि खंड काव कभीता का विकास और स्वरूर पढ़ा आपको इसको पढ़ना है और लिखना है अपनी कावी में, द्रामर कावी में है न कि खंड काव क्या है, मुपत काव क्या है, पार्ट पुस्तक क्या है या गेकव, मुपतक, इनमें क्या-क्या होता है, ये सब को आपको पढ़ना है पच्चो और परिक्षा भी पास आ रही है, तो हमको आप सब को बढ़ाई की भी परिक्षा की भी तयारी करनी है